आपको पहले कथा में कहा है एक शमी का पौधा, बेलपत्री का पौधा, आउले का पौधा, पीपल का पौधा, बट का पौधा, ये सारे जो पौधों का वर्णन हमने पहले की कथाओं में करा है, उसको जड़ा द्यान से सुनना, जड़ा द्यान देकर उसका स्मर्ण करना है हमने पहले भी कहा इस चीच के बेल पत्री के पेड़ के नीचे या शमी के पेड़ के नीचे साधरन ता नहीं है बेल पत्री के पेड़ के नीचे लच्छमी का निवास होता है फारवती जी का निवास होता है शिवजी का निवास होता है पीपल के ब्रक्ष के नीचे बावन हजार द्रहमणों का निवास होता है भगवान विश्मु का और शिवजी का निवास होता है इसलिए शिवजी का नाम एक पिपलेश्वर महादे होगी शमी के पेड़ के नीचे भगवान शिव अपने अरभंग सुरुप में विराज मांदे अरभंग सुरुप ऐसा हम क्यों करते हैं कि आप लोगों को भी पहले कहाँ समी का जो पत्ता होता है हम पहले भी तक्था में कहा है जो व्यक्ति मदीरा में डूबा रहता है नशे में डूबा रहता है, जो व्यक्ति बहुत ज़्यादा मात्रा में ये तंबाकू गुटका या पाउच अजी खाता रहता है और उसका गुटका पाउच छुटने कोई तैयार नहीं होता हूँ विचारा प्रयास करता है, इसा नहीं कि नहीं करता हूँ, आजकल के जमाने शमी के ब्रक्ष के नीचे, शमी के मिट्टी का शिवलिंग बनाकर, उस पर जो बेलपत्र समर्पित करता है, और शमी पत्र समर्पित करता है, वो बेलपत्री को उठा कर लियाता है, शमी पत्र के साथ में शिवलिंग की पूजन करी हूई शिवलिंग का विसर्जन कर देता उसी दिन उस बेल पत्र को लाए हुए बेल पत्र को जो समी पेड के नीचे पूजन करकर बनाया गया ए उस बेल पत्र को जो नशा करने वाला व्यक्ति होता है उसको तीन दिन तक लगाता पहली पत्ति बीच की, दूसरी पत्ती राइड की तीसरी पत्ती लेट की जो एक एक करकर तीन दिन तक खिला देता है तीन या चार वार अगर प्रयो कर लिया तो ये निशित है दूसरी वार वो नशे में धुद्ठ नहीं गोगा ये निशित है शमी रखशत झाल झाल झाल